नमस्कार दोस्तों, देखिए indiannationalmovement का लेक्चर नंबर 14 है ये। इससे पहले 13 के 13 वीडियो सब आप पढ़ लीजिए आसानी से। एक वीडियो, एक मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है मॉडर्न हिस्ट्री नाम से, उसमें पहले 32-33 वीडियो मॉडर्न हिस्ट्री पर है। उसके बाद जस्ट मैंने उसी फोल्डर में indiannationalmovement शुरू कर दिया है, वो पढ़ लीजिए। अभी आज के वीडियो में पढ़ने क्या वाले हैं, Lucknow Pact पढ़ने वाले हैं। 1916 में ये इवेंट हुआ था। मैं आपको बता दूँ, इससे पहले वाले वीडियो में भी आपने 1916 में जो होम रूल लीग की स्थापना हुई थी ना, एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, और उन्होंने कौन सा आंदोलन चलाया, होम रूल आंदोलन चलाया, वो आपने पढ़ लिया। अब उसी 1916 के लास्ट में दिसंबर महीने में आपको पता ही है कि अधिवेशन होते थे कांग्रेस के, तो कांग्रेस का इस बार अधिवेशन हुआ 1916 में लखनऊ के अंदर, और मुस्लिम लीग का भी अधिवेशन हुआ लखनऊ में। इन दोनों के बीच में मोहब्बत हुई, इन दोनों के बीच में एक समझौता हुआ जिसे लखनऊ समझौता कहते हैं, या इसे Lucknow Pact भी कहते हैं बच्चों। ठीक है, तो Lucknow Pact आपको समझ में आ गया, एक समझौता हुआ मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में, इसी कारण से इसे लखनऊ समझौता कहते हैं या Lucknow Pact कहते हैं। यहाँ केवल कांग्रेस और मुस्लिम लीग का ही समझौता नहीं हुआ था, यहाँ पर भैया दो और दिल मिले हैं, गरम दल और नरम दल के। कांग्रेस का विभाजन आपको पता ही है कि 1907 में हुआ था, याद है कि नहीं? 1907 में सूरत में अधिवेशन हुआ था, तब जाकर इन दोनों के बीच में विभाजन हो गया था। पढ़ा दिया है मैंने, अगर आपने पढ़ा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि सूरत में जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी, बताइएगा ज़रूर। तो यहाँ गरम दल नरम दल का भी समझौता हो जाता है। तो Lucknow Pact दो चीज़ों के लिए जाना जाता है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग का समझौता और गरम दल और नरम दल का समझौता। कांग्रेस के अंदर जो टुकड़े हुए थे वो भी मिल जाते हैं। और कांग्रेस के अधिवेशन की जो अध्यक्षता इस बार अंबिका चरण मजुमदार के द्वारा हुई है और मुस्लिम लीग की अध्यक्षता जिन्ना के द्वारा हुई है। एक और यहाँ प्रश्न बनता है कि भैया बताइए, कांग्रेस और मुस्लिम लीग में जो समझौता हुआ Lucknow Pact, ये किसके किसके प्रयासों से हुआ है? दो महान लोग, बाल गंगाधर तिलक सबसे महान और पाकिस्तान वालों के लिए जो महान थे जिन्ना साहब। तो जिन्ना और तिलक के प्रयासों से कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में समझौता हुआ।
इसी कारण से तो सरोजिनी नायडू ने जिन्ना को पता क्या कहा था? जिन्ना को हिंदू मुस्लिम यूनिटी करने वाला एम्बेसडर कहा था। ठीक है, समझ में आ गया। अब आपको समझ में आना चाहिए भैया, जब आपने शुरुआत से पढ़ा है, आपने देखा भैया 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, तो बंगाल के विभाजन से मुस्लिम लोग बहुत खुश थे और हम कांग्रेस वाले खुश नहीं थे, और कांग्रेस वाले आंदोलन चला रहे थे। कौन सा आंदोलन था याद है? स्वदेशी आंदोलन या बंग भंग आंदोलन, या जिसे आप बहिष्कार आंदोलन कहते हैं। इससे मुस्लिम लोग और गुस्से में आ रहे थे और नाराज़ हो रहे थे कि भैया हमें अच्छी सुविधा मिली है अंग्रेज़ों के द्वारा, अंग्रेज़ हमारे लिए इतना काम कर रहे हैं, हमारे लिए बंटवारा कर दिया उन्होंने, उन्होंने हमको बोला है कि भैया बहुत अच्छी सुविधाएँ आपको देंगे। और इवन जो ब्लूमफील्ड फुलर है, जिसे बैमफील्ड फुलर के नाम से भी जानते हैं, वो तो कहता था कि हमारी जो है अंग्रेज़ों की दो दो पत्नियाँ हैं, एक हिंदू है एक मुसलमान, लेकिन जो मुस्लिम पत्नी है वो सबसे ज़्यादा प्रिय है। बैमफील्ड फिलर जो पूर्वी बंगाल था उसका, उसको गवर्नर बनाया गया था, उसने ऐसा कहा था। और 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हो जाती है, क्योंकि कांग्रेस जो है विरोध कर रही थी बंगाल विभाजन का, और जब बाकी मुसलमानों ने समझा कि भैया कांग्रेस जो है ना एक हिंदू की पार्टी है, क्योंकि बंगाल का विभाजन का जो हम विरोध कर रहे थे, आंदोलन चला रहे थे, उस वो पूरा हिंदू रीति रिवाज से आंदोलन हो रहा था। जो बंग भंग आंदोलन है, स्वदेशी आंदोलन या बहिष्कार आंदोलन जो 1905 में शुरू किया गया था हमने, वो पूरा हिंदू रीति रिवाज से था। गंगा में डुबकी लगाकर आंदोलन शुरू किया जा रहा है। और बाल गंगाधर तिलक ने अपने जो उत्सव उन्होंने शुरू किए थे, गणेश उत्सव और शिवाजी उत्सव, उसके माध्यम से उसका प्रचार प्रसार कर रहे हैं। इसलिए मुसलमानों ने सोचा कि भैया कांग्रेस जो है ना हिंदुओं की पार्टी है, तो ऐसे मुसलमानों की एक पार्टी होनी चाहिए। तो 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई। जब स्थापना हुई, कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के बीच में 180 डिग्री का आंकड़ा था, दोनों एक दूसरे के विरोधी थे। तो इन 10 वर्षों के अंदर 1906 से 1916 में ऐसी क्या बात हो गई कि दोनों में मोहब्बत जाग गई। तो ये कारण हमको समझने का प्रयास करना है कि भैया मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में समझौता हो कैसे गया। जैसा कि मैंने बताया 1905 में बंगाल का विभाजन से बहुत खुश थे मुसलमान और हम विरोध कर रहे थे, इसलिए उन्होंने मुस्लिम लीग की स्थापना कर दी। और अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को अपना जो है एक तरीके से साथ ले लिया था, अपने साथ ले लिया था, उनको विश्वास दिला रखा था कि हम जो भी करेंगे आपके लिए अच्छा ही करेंगे। और मुस्लिम लीग की ये डिमांड थी कि पृथक चुनाव प्रणाली की व्यवस्था की जाए, पृथक चुनाव प्रणाली की व्यवस्था की जाए। अब पहले ये क्या समझ लीजिए कि मतलब ऐसे क्षेत्र जो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र हैं, वहाँ पर जो वोट में खड़ा हो कैंडिडेट वो मुसलमान हो और उसको वोट भी करें मुसलमान। मतलब जैसे ये कोई क्षेत्र है, कोई विधान सभा का क्षेत्र है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे टोटल सौ लोग हैं, इन सौ में से सत्तर मुसलमान हैं और तीस बाकी अन्य जात के हैं, अन्य धर्म के हैं, सत्तर मुसलमान हैं। तो इस क्षेत्र से जब भी चुनाव होगा तो ये मुसलमान कैंडिडेट खड़ा होगा और इस मुसलमान कैंडिडेट को वोट करने का अधिकार इन्हीं सत्तर लोगों के द्वारा ही किया जाएगा। बाकी जो तीस अन्य लोग हैं ना, ये वोटिंग में हिस्सा नहीं लेंगे। ये थी पृथक चुनाव प्रणाली। तो ये डिमांड तो 1909 में मान ली गई थी। 1909 का जो मार्ले मिंटो सुधार एक्ट आया था वो मान ली थी, लेकिन मुस्लिम लीग की एक और डिमांड थी कि जो वायसराय की कार्यकारी परिषद है, जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, उसमें एक मुसलमान को भी रखा जाए। ये बात अंग्रेजों ने नहीं मानी। 1909 के एक्ट में आपने पढ़ा कि एक इंडियन को तो रख लिया एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, लेकिन वो हिंदू था, मुसलमान नहीं था। आपको कमेंट करके बताना है कि वो पहला भारतीय कौन है जिसे 1909 के एक्ट के तहत वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में जगह मिली। ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अब इससे नाराज़ थे। अब इसके अलावा सबसे बड़ी घटना तो दिल्ली दरबार में 1911 में हो गई। दिल्ली दरबार 1911 में लगाया गया था। उस समय जो है राजा रानी यहाँ इंडिया में आए थे, उनके स्वागत के लिए दिल्ली दरबार लगाया गया था। लॉर्ड हार्डिंग सेकंड उस समय भारत का वायसराय था। और यहाँ पर दिल्ली दरबार में दो महत्वपूर्ण घोषणाएँ होती हैं। पहली घोषणा होती है कि भैया बंगाल का जो विभाजन किया गया था 1905 में ना, वो रद्द किया जाता है। इससे अंग्रेज जो मुसलमान थे बहुत भड़क गए, मुस्लिम लीग बहुत भड़क गई। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था, उनको अच्छा था, लेकिन अब बंगाल विभाजन रद्द कर दिया, उनको प्रॉब्लम हो गई। आपको कमेंट करके ये भी बताना है कि दिल्ली दरबार में दूसरी घोषणा क्या थी। ये सब पढ़ा दिया है मैंने, मुझे ये पता भी तो लगना चाहिए आपको समझ में आ रहा है या नहीं।
ठीक है, तो दो बातों से नाराज़ हो गए। तीसरी, जो प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था उस समय 1914 से लेकर 1918 तक चलेगा, अभी तो 1916 का समय है। तो इस बीच जो युद्ध चला, इसमें आपको पता है कि पूरा विश्व दो भागों में बटा हुआ था ना, एक था धुरी राष्ट्र और एक था मित्र राष्ट्र। मित्र राष्ट्र में ब्रिटेन शामिल था, ब्रिटेन, और धुरी राष्ट्र में कई देश थे, उसमें तुर्की भी था, ऑटोमन एम्पायर जिसे आप कहते हैं, तुर्की साम्राज्य भी कहते हैं। और तुर्की साम्राज्य पूरे विश्व भर के मुसलमानों के लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट साम्राज्य था, क्योंकि तुर्की साम्राज्य के सुल्तान का जो कहते थे वो खलीफा कहते थे। क्या बोलते थे? खलीफा। और खलीफा पूरे विश्व भर के मुसलमानों के धार्मिक गुरु हैं, समझ लीजिए, धार्मिक गुरु हुआ करते थे उस समय। सब लोग उनकी इज्जत करते थे, क्योंकि ये खलीफा जो होते थे ना, ये माना जाता था ये मोहम्मद पैगंबर जो थे उनके वंशज माने जाते थे। अब तुर्की से युद्ध के खिलाफ युद्ध हो रहा है, तुर्की क्योंकि धुरी राष्ट्र में शामिल है, तो इस कारण से जो मुसलमान थे वो उस बात से भी नाराज़ थे। तो आपको पता है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त बन जाता है। अब मुसलमानों के दुश्मन हो गए थे अंग्रेज, और अंग्रेज़ों के दुश्मन कांग्रेस थे, तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो जाएगा ना। तो अब मुसलमान या मुस्लिम लीग जो थे वो हिंदू कांग्रेस के नज़दीक आ गए। इनके बीच में समझौता हुआ 1916 में। ये समझौता आपको पता ही है कि किसके किसके जोर से हुआ, तिलक जी और आपके जिन्ना। जिन्ना को एहसास हो गया भैया ये बेवकूफ़ बनाए हैं अंग्रेज़ जो है ना, कुल मिला जुला कर हमको बेवकूफ़ बनाए हैं, ये कोई हमारा भला भला नहीं करने वाले हैं, इसलिए हमको खुद ही अपना भला करना पड़ेगा। तो उन्होंने कांग्रेस से समझौता किया। समझौते के पॉइंट क्या थे? उन्होंने आपस में ये समझौता किया भैया कि हम अब डिमांड करेंगे ना डोमिनियन स्टेटस का, दोनों मिल के डोमिनियन स्टेटस का डिमांड करेंगे। बहुत बार बता दिया डोमिनियन स्टेटस क्या होता है। अधिराज्य मतलब इंडिया पे पूरा जो हमारा साम्राज्य हमारा ही रहेगा, लेकिन हमारा इंडिया भले ही ब्रिटेन साम्राज्य के अधीन रहे। ब्रिटेन इंडिया के अंदर जो शासन है हम चलाएँगे, हम भारतीय चलाएँगे, लेकिन इंडिया पूरा किसके अधीन रहेगा? ब्रिटिश साम्राज्य के ही अधीन रहेगा। तो ये डोमिनियन स्टेटस की डिमांड हम करेंगे। मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने समझौता किया।
इसके अलावा उन्होंने ये समझौता किया कि जो केंद्रीय विधान परिषद है, जिसमें 1909 के एक्ट के तहत 60 सीटें की गई है ना, वो 60 सीटें नहीं भैया, वो 150 सीटें होनी चाहिए। उसको 150 सीटें हम करवाएँगे, इसकी हम डिमांड करेंगे दोनों मिलकर। और इन 150 सीटों में 75 जो सीटें होंगी ना, वो उसमें भारतीय होंगे, 75 भारतीय होंगे। और इन 75 में एक तिहाई आरक्षण होगा मुसलमानों के लिए, अर्थात 25 सीटें आरक्षित होंगे। और ये 25 की 25 सीटें कैसे चुनकर आएँगी? पृथक निर्वाचक मंडल, मतलब वो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र जहाँ पर मुसलमान अधिक है, तो वो पृथक निर्वाचक प्रणाली जो मैंने बताई है उस माध्यम से 25 लोग चुनकर आएँगे। और कम्युनल वीटो की बात दोनों के द्वारा स्वीकारी गई। मतलब इसमें कहा गया कि भैया चाहे केंद्र की विधान परिषद हो चाहे राज्य की विधान परिषद हो, जब भी कोई कानून उस विधान परिषद में बनेगा, मतलब कोई बिल लाया जाएगा, अगर उस बिल का विरोध किसी एक धर्म के जो है तीन चौथाई से अधिक लोग विरोध कर देते हैं, तब वो बिल पास नहीं होना चाहिए। बताता हूँ मैं कैसे प्रैक्टिकली आपको। देखिए, मान लीजिए ये केंद्रीय विधान परिषद है, केंद्रीय विधान परिषद में चार मुस्लिम सदस्य हैं मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर, और दस हिंदू सदस्य हैं और पाँच सिख सदस्य हैं। ये चार मुसलमान हैं, ये हिंदू हैं, ये सिख हैं और ये अन्य हैं, बाकी अन्य मान लीजिए कितने भी होंगे। कोई बिल लाया जा रहा है, अगर ये बिल का विरोध मान लीजिए मुसलमान के तीन चौथाई मतलब तीन लोगों ने विरोध कर दिया, तो ये बिल पास नहीं होगा। ठीक है, चार का तीन चौथाई कितना होगा? तीन। तीन लोग या तीन से ज़्यादा लोग मुसलमानों ने अगर विरोध कर दिया तो ये पास नहीं होगा। अगर कोई ये बिल कम्युनल बिल है, किसी धर्म से संबंधित बिल है ना, तो वो पास नहीं होगा। तो ये कम्युनल वीटो की डिमांड यहाँ रखी गई। और कार्यपालिका और न्यायपालिका को पृथक करने की बात की गई। जैसे आज की डेट में हमारी जो न्यायपालिका है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये हमारी कार्यपालिका से बिल्कुल अलग है, तभी तो स्वतंत्रता पूर्वक काम कर पा रही है। कोई भी एक लोकतांत्रिक देश की यही खूबसूरती है कि उसकी जो न्यायपालिका है स्वतंत्र रहती है, तो वो करने की डिमांड मानी गई।
इसके अलावा जो भारत के सचिव थे, इंग्लैंड में ये रहते थे, आपको पता ही है, ब्रिटिश पार्लियामेंट के सदस्य हुआ करते थे। सरकार के ही एक तरीके से हिस्सा थे, क्योंकि कैबिनेट स्तर के मिनिस्टर थे ये। और इनकी सैलरी इंडियन रेवेन्यू से दी जा रही थी, भारतीय राजस्व से दी जा रही थी। इसी का विरोध दोनों मिलकर करेंगे, कांग्रेस और मुस्लिम लीग वाले, ये समझौता हुआ। इसके अलावा जो विधान परिषद है जिसकी संख्या केंद्रीय विधान परिषद साठ से 150 की डिमांड इन्होंने मांगी है ना, तो इनकी जो कार्यकाल था तीन वर्ष का था। अब इसका कार्यकाल बढ़ाकर पाँच वर्ष किया जाना चाहिए, ऐसी डिमांड दोनों के द्वारा हुई। ये केंद्र में भी राज्य में दोनों में लागू है। ठीक है, विधान परिषद के सदस्यों का जो कार्यकाल है तीन वर्ष किया गया था 1909 के एक्ट के तहत, उसको पाँच वर्ष होना चाहिए, ये डिमांड की गई, ये समझौता हुआ। तो आपने पढ़ा Lucknow Pact मुस्लिम और कांग्रेस के बीच में, ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद एक टॉपिक बचा है 1909 का, 1919 का मॉन्टेग चेम्सफोर्ड सुधार। वो अधिनियम पढ़ाने के बाद आपका जो उदार व उग्रवादी चरण है ना, उग्रवादी चरण, ये क्लियर हो जाएगा। और इसके बाद हम पढ़ेंगे गांधीवादी चरण। गांधी जी 1915 में भारत आ जाएँगे। भारत आते ही उन्होंने अपना खेला शुरू कर दिया। 1917 में ये सत्याग्रह करेंगे, चंपारण सत्याग्रह। तो यहाँ से हम शुरुआत करेंगे। वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा, लाइक कर दीजिएगा। अब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरे फोल्डर का लिंक है मॉडर्न हिस्ट्री का, आप पढ़ लीजिए, मज़ा आपको आने वाला है। ठीक है, ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।